तो भाइयों, जब आप इंस्टाग्राम पर मैसेज के ऑप्शन पर क्लिक करते होंगे तो सिंपली यहाँ पर आपके जितने भी फ्रेंड हैं वो आ जाते होंगे। लेकिन भाइयों, कुछ फ्रेंड की जो यूजर आईडी है उसके नीचे यहाँ पर ये ऑप्शन आपको लिखा दिखाई दे रहा होगा प्रायोरिटी। तो भाइयों, आखिरकार ये प्रायोरिटी ऑप्शन क्या है और ये कुछ लोगों की मतलब कि यूज़र आईडी पर क्यों लिखा हुआ आ रहा है, सभी के मतलब कि यूज़र आईडी पर क्यों नहीं आ रहा है, और भाइयों यदि आप इसको प्रायोरिटी को हटाना चाहो तो फिर किस तरीके से हटाओगे, हटा सकते हो या फिर नहीं। आज की इस वीडियो में हम आपको इस प्रायोरिटी ऑप्शन के बारे में बिल्कुल अच्छी तरीके से गाइड करने वाले हैं। तो भाइयों चलिए बिना कुछ देरी किए हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और आपको बता देते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आखिरकार इस प्रायोरिटी का मतलब क्या होता है। तो भाइयों यहाँ पर जो प्रायोरिटी लिखा हुआ है इसका मतलब होता है प्राथमिकता। तो भाइयों प्राथमिकता से क्या मतलब, मतलब कि यह है कि जैसे कि आप इंस्टाग्राम पर जिससे ज़्यादा बातें करते हो तो भाइयों उसकी यहाँ पर मतलब कि जो यूज़र आईडी है उसके नीचे यहाँ पर प्रायोरिटी ऑप्शन आ जाएगा। लेकिन अब आप ये कहोगे कि यह मतलब कि प्रायोरिटी ऑप्शन उन लोगों के भी यूज़र आईडी पर आ रहा है जिनसे मैं ज़्यादा बातें नहीं करता हूँ। तो मैं भी समझ रहा हूँ भाइयों ये प्रॉब्लम आ रही है इस टाइम इंस्टाग्राम पर, क्योंकि भाइयों जो प्रायोरिटी ऑप्शन है ये भी मतलब कि जल्द ही लॉन्च हुआ है, सभी लोगों को अभी ये नहीं मिला हुआ है। तो भाइयों होता क्या है कि मतलब कि इंस्टाग्राम की टीम अभी चेक कर रही है, तो भाइयों ये मतलब कि अभी न्यू फीचर है तो इसलिए सही से वर्क नहीं कर रहा है। मतलब कि आप किसी से ज़्यादा चैट भी नहीं करते हो उसकी भी यूज़र आईडी पर यहाँ पर ये प्रायोरिटी ऑप्शन आ जाता है। तो भाइयों इसमें ज़्यादा कोई घबराने की बात है नहीं। इंस्टाग्राम पर यदि ये ऑप्शन अच्छी तरीके से वर्क करने लगा, आप जिससे ज़्यादा बातें करते हो उसकी चैट में यहाँ पर यदि प्रायोरिटी ऑप्शन आता है तब तो अच्छी बात है। यदि ऐसे ही मतलब कि आप जिससे ज़्यादा बात भी नहीं करते हो उसकी भी मतलब कि यहाँ पर यूज़र आईडी पर प्रायोरिटी ऑप्शन आ जाता है तब तो ये मतलब कि अच्छा नहीं है ऑप्शन। तो भाइयों हो सकता है कि इंस्टाग्राम इस ऑप्शन में कुछ आगे इम्प्रूवमेंट करे और जो मतलब कि ये सही से वर्क करने लगे। तो भाइयों अब ये बात हो गई कि आखिरकार ये प्रायोरिटी ऑप्शन है क्या। अब भाइयों मैं आखिरकार अब बात करता हूँ कि प्रायोरिटी ऑप्शन मतलब कि यदि आप इसको हटाना चाहो तो फिर किस तरीके से हटाओगे। तो भाइयों इंस्टाग्राम पर अभी तक कोई ऐसा ऑप्शन नहीं आया है कि ये आप अपने हिसाब से इस प्रायोरिटी ऑप्शन को कस्टमाइज़ कर सको, मतलब कि जिसके यूज़र नेम पर आप लगाना चाहो उसके यूज़र नेम पर लगा सको और जिसके यूज़र नेम पर आप हटाना चाहो हटा सको, मतलब कि ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है। हो सकता है कि फ्यूचर में कोई इस तरीके का ऑप्शन आ जाए इंस्टाग्राम पर तो आप इस प्रायोरिटी ऑप्शन को अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सको, लेकिन अभी तक कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है। ये इंस्टाग्राम अपने आप जिस तरह जिस मतलब कि आप जिस बंदे से ज़्यादा बात करोगे उसके में यहाँ पर ये प्रायोरिटी ऑप्शन आ जाएगा ऑटोमेटिकली, आपको कुछ करने की ज़्यादा ज़रूरत है नहीं। लेकिन ये प्रायोरिटी ऑप्शन इस टाइम मतलब अच्छी तरीके से वर्क नहीं कर रहा है। मेरे भी मतलब कि यहाँ पर बहुत से ऐसे लोग हैं जिनसे मैं मतलब कि ज़्यादा बात भी नहीं करता हूँ, लेकिन उनकी भी मतलब यूज़र आईडी पर यहाँ पर ये प्रायोरिटी ऑप्शन आ रहा है। तो मैंने आपको अच्छी तरीके से गाइड कर दिया हुआ है कि आखिरकार ये प्रायोरिटी ऑप्शन क्या है और आप इसका यूज कैसे करोगे। यार इसका ज़्यादा कोई यूज है नहीं, लेकिन यदि आपको अच्छा लगा या फिर ख़राब लगा आप मैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और भाइयों यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो यार तब तक के लिए बाय।